हेलो गाईज और विल्कम बेक टू माई चैनल तो आज हम करेंगे यहाँ पर होंडा हाइनस की टेस्टाइड रिव्यू और मैंने इस बाइक को कम से कम 10 से 20 किलिम्टर चलाया है और मैं आपको बताना चाहूंगा मुझे इसका फर्स्ट इंप्रेशन कैसा लगा तो जैसे मैंन को कोई 350 सिंगल सेंडर इंजन इतनी स्मूधनेस नहीं प्रवाइड कर सकता तो यह मुझे बैठती फील होता है डिफ्रेंस मैंने हैं पर मेट्य और 350 वी चलाई है और यहाँ पर मैंने होंडा हाइनस 350 वी चलाई है पर जो मैं स्मूधनेस और हम कह सकें कमफर्ट की बात कर स सकें इसके इंजन स्मूधनेस में तो जो फर्स नमबर पाती है हमारी यहाँ पर होंडा हाइनस CB 350 आती है एक वार आप जरूर इसकी टेस्ट लेकर देखिए जाहिए आप होंडा के शोरूम में और होंडा हाइनस चला कर देखिए आपको बैठते ही फील हो जाएगा पूरा दिफ्रेंस और साथ में बात करें इसके गेर शिफ्टिंग की तो आपको इसके अंदर सीपर क्लेश देखने की मिलता है जिससे जो इसके गेर शिफ्टिंग है बहुत ज्यादा स्मूध हो जाती है आप इसे फर्स सेकिंड थर्ड और फोर्फ गेर तो बड़े ही प्यार से लगते हैं मतलब इतने स्मूथ लगते हैं कि आपको बिल्कुल भी जर्ग नहीं आएगा इसके स्रीप लकेश होने की बजा से और आपकी जो इसमें स्पीड है फोर्फ गेर में भी आपको बिल्कुल वी ऐसे लगा कि इंजन स्ट्रेस कर रहा है आपकी 100 स्पीड प्लस लग अधिवेट नहीं लेगेगी जब आप राइड करोगे तो और जो इसकी टर्णिंग लीडेस की बात करें तो वो भी इतना कम है कि आप हाफ रोड में ही पूरी बाइक को टर्न कर लोगे और इस वेसे जो है आपका टर्निंग लीडेस काफी अच्छा बन जा था इस बाइक क और बात करें इसके भाई brakes की, तो brakes काफी अच्छे हैं आपको इसके अंदर dual channel ABS मिल जाता है और आपको front और rear में भी disc देखने को मिलता है और third बात करें हम इसके suspension की तो हाँ भाई suspension मुझे थोड़े से इसके stiff लगे, जिससे जो यहाँ पर port holes यहाँ पर कोई breakers आता है तो हम कह सके हैं थोड़ा से हमें जटका देखने को मिलता है जिससे हैं पर हम कह सकते हैं कि बाईक की जो suspension थोड़े stiff हैं, front और rear दोनों मैं यह कह सकता हूँ, मैं जितना ही बाईक को चलाया उस भीहाव पर, फिर बात करते हैं इसकी speed की, acceleration की और pickup की, तो जैसी मैंने बाईक को हैंपर 0 से लेकर 100 की speed तक गया तो उसमें मुझे कोई भी lag देखने नहीं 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 बिल्कुल ही आराम से गई थी यहाँ तक कि 3rd gear जो है, वो 80 प्लस आ रहा था आसानी से, और 4th gear में प्लस आसानी से cross कर रहा था और जिबकि आपका 5th gear मिलता है और 5th gear में भी आपकी आसानी से 120 से लेकर 130 तक जा सकती है अगर इस stress करोगे तो, नहीं तो आप बात करें 0 से 100 की तो 0 से 100 में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आनी की है, आपकी अराम से बिल्कुल जाएगी, आपकी पिछे कोई पिलेन भी बेटा हो, तो यह भी कोई दिक्कत नहीं आनी की है इसके अंदर आपके मिलती है 21.5 PS की पावर और 30 NM का जा टॉर्क है वो सही में दिखाई देता है जब आप इसको practically चलाओगे बाइक को तो यह जो मैंने पूरा feel किया है बाइक को जो मैंने राइड किया था highway पर और यहाँ पर हम कह सके है street में भी, तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई है हम कह सके हैं, जब आप street के अंदर इस बाइक को filter करोगे, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने की है, आसनी साब इसे manage कर सकते हैं, एक रूबाद यहाँ पर जब जब ज़्याद notice करने वाली है, वह यह भाई इसका exhaust note, और exhaust note भाई इतनी प्यारी वाज करता है, कि आपको ज़रूत नहीं पड़ेगी aftermarket exhaust लगाने किस बाईक के अंदर, आपको इकतम grunt feel आजाएगा, और हम कह सके हैं कि बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आप जब इस बाईक को चलाओगे तो मेरे तरफ से एक वाईस के टेस्टार ज़रूर लेकर देखिए, आप बिल्कुल खुस हो जाओगे इस बाईक को चलाकर और आप चाहें यहाँ पर classic ले रहे हो 350 तो आप मुझे लगता है, उसका मन अपको हट जाएगा, इससे लाने के बाद और आप यहाँ पर Honda Hynes CB50 के तरफ जाओगे, तो आपको जिसके अंदर exhaust है, वो stock मिलता है stock की जो sound है, वो काफी अच्छी है इतनी ज्यादा loud भी नहीं है, और ना जाए तनी कम है, कि आपको यहाँ पर aftermarket custom exhaust लाने की जुरुत पड़े तो मैंने यहाँ पर बैठते हैं, यही feel क्या था second time की इसके जो exhaust note है, वो काफी अच्छा है, आपको base ही मिलता है और हम कह सकें, कि आपको grunt ला देगा, बिलिकुल आपके दिल को छूजाएगा इसका exhaust note, इतना अच्छा है चलिए तो बात कर लेते हैं, हमें उसके कुछ vibration की, जब भी आप इस बाइक को ride करेंगे तो आपको vibration है, कहाँ feel होंगे या फिर नहीं होंगे तो जैसी हम बाइक को बैठते हैं, और बाइक को चलाते हैं 100K speed तक तो आपको vibration है, वो बिल्कुली feel नहीं होंगे, आपको यो seat में front और rear में बहुती कम, मैं कह सकते हैं बिल्कुली नहीं होते हैं, vibration feel हाज जो थोड़े हो vibration feel होते हैं, वो इसके handles में, handles bars में आपको थोड़ा सा vibration देखने को मिलेगा तो bike के जो हम पर rear view mirrors हैं, उसके अंदर आपको बिल्कुली वाइरशन देखने को नहीं मिलता है आप चाहें bike 30 आफोटी की suit चलाईए आपको जो पीछे ब्याइगणों में bike चल रही होंगी या फिर कोई vehicle चल ला होगा पीछे आपको mirrors के अंदर साफ साफ दिख जाएगा ऐसी कोई आपको दिक्रत नहीं आने की है नहीं तो आपको foot pack में बिल्कुल नहीं देखने को मिलता है tank में भी आपको बहुत ही कम देखने को मिलता है और seat में तो भाई है नहीं जिससे जो long rider काफी अच्छी रहेगी और आपके जो seating posture है वो काफी smooth रहेगा अब next बात करते हैं इसके tires की तो अच्छी grips थी वो भी काफी अच्छी थी इसके जो front tire है वो आपको 90 by 100 के देखने को मिलता है और जो rear tire है वो आपको 130 section के देखने को मिलता है इससे जो इसकी tire grip है वो काफी अच्छी है इसकी tire है वो wide है rear वाला हम बात करें meteor 350 से तो meteor के अदर आपको 140 section के tire देखने को मिलता है जिससे इसके जो grip है वो ज्यादा अच्छी होती है इसके बात करना पर Honda Highness की तो आपको इसके अदर 130 section के tire देखने को मिलता है जिससे इसकी grip थोड़ी सी कम है तो आपको इसके अदर जो LED light है वो भी काफी अच्छी मिलती है और जहां पर हमें सब कुछ LED देखने को मिलता है चाहें बात कर में इसके indicators की और यहां पर tail light या फिर हम इसके headlamps की तो आपको सब कुछ जिसमें LED देखने को मिलता है इसे जो bike की look है वो ज्यादा अच्छी देखने को मिलती है चलिए तो बात करते हैं इसको इस features की जो इस bike को थोड़ा अलग बनाते हैं और बाइक से तो सबसे पहले जो useful feature मुझे लगा था वो था भाई distance to empty यह जो feature यह बताता है कि हमारे जतने अंदर फ्यूल है बाइक के अंदर उसमें कितने किलिमेटर बाइक चल जाएगी तो सबसे useful feature मुझे यह लगा था और second है इसके अंदर हमारा कि आपके इसके अंदर real time averages देखने को मिलता है और third है हमारा इसके अंदर में current voltage कितनी provide का रही बैटरी वो भी हम इसके अंदर देखने को मिलता है यह जो features हैं काफी अच्छे हैं और इनको toggle करने के लिए यहाँ पर handlebars के अंदर हमें navigation buttons दे हुए हैं जिससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने की है अगर आप कोई भी इसमें menu को toggle करना चाते हैं और कुछ changes करना चाते हैं trip और trip भी में और साथ हैं बात करें इसके हम parts की तो इसके अंदर आपको maximum जो 90% parts हैं वो पूरे steel के हैं और जो की chrome finished में यहाँ पर करेगा हैं bike में और जो देखने में काफी अच्छे लगते हैं इससे plastic की बात करें तो आपको जो plastic को वो इसके indicator से में देखने मिलेगा और year में जहाँ number plate लगती है वहीं पर ही और थोड़ों तो आपको मीटर में देखने मिलेगा नहीं तो सब कुछ यहाँ पर chrome का दिया हुआ है और steel का दिया हुआ है तो मिलेठ में आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यृड होंडा में आपको देखने को मिलेगी और कहीं नहीं मिलेगी आपको जल्दी मिलेठ के अंदर हिहां पर Hyundai big wing ओपन होने वाला है स्री देव होंडा की तरफ से जिसमें आपको higher CC की दिक्यापने बाइकिस यहां पर ले सकते हैं मिरेट के अंदर आपको बार बार आप डेली जाने की जड़ोत नहीं पड़ेगी और सेक्ट बात करें इसके डियलेक्स प्रोविरेंट की तो आपको पड़ती है 1.90 लेक एक्सोरूम डेली और इसके ओनर पैस मिरेट की बात करें तो यह पड़ती हैं पर 2 लेक 20, मतलब आपको एप्रोक्स 5000 का डिफ्रेंस दिर्ग मिलता है डेलेक्स और डेलेक्स प्रोविरेंट में तो चलिए वीडियो को कैसी लगी आप मुझे कमेर में बिता सकते हैं अगर आपको कोई बाइक पर्चेस करनी हो तो आप स्रीदे भॉंडा आ सकते हैं मेरेट के अंदर और आप बाइक पर्चेस कर सकते हैं थैंक्स वर वचिंग मिलते हैं नेक्स एडियो में तब तक के लिए बाइ झाल